बिग्यापन में जब अनिवार्ज भासा विशय के रूप में रखा गया था तो इसको हटाना नहीं चाहिए था और अगर हटाएं हैं तो इस पे लीगल फ्लू भी है कल कोई ब्यक्ति अगर कोई अभियर्ति अगर नियाले की सरण में जाता है तो बिग्यापन में जब आधनियाम गयर सम्मेदानिक निर्देशी जारी कर रहे हैं कहीं पुरे देश में नौ से पाच इसकूल के समय सार्णी है लेकिन बिहार में चल रहा है ऐसे-ईसे निर्देश निकलते जा रहे हैं सिच्छाविवाग से नई बच्चियां जो उस इलाके से विग भी नहीं हैं, नहीं नहीं भी पेसे से बहालो कर गई हैं, बिल्कुल ससंकित है, आतंकित है, भैभीत हैं, और इस इस्तिती में सिख्चा विभाग कहता है कि हम सैच्छिनिक महौल सुधा रहे हैं, हम सिख्चा को आगे भड़ा रहे ह हैं, इस धंके से जब तक सिख्चक संतुष्ट होकर सिख्चन कार्ज नहीं करेगा, तो भै पैदा करके क्या उससे सिख्चन कार्ज ले सकते हैं, अगर किसी भी तरह की घटना हो जाती है, तो इसकी जिमेवारे किसकी होगी, बिल्कुल से राजसरकार की होगी, विभाग की होगी, ऐसे जो पदाधिकारी इस धंके निर्देश जारी कर रहे हैं, पुर्य देश में कहीं नौ से पांच तक समय सारनी नहीं है, लेकिन यहां के पदाधिकारी निकाल रहे हैं, तो जवाब दे ही तो नहीं क्यों को लेनी होगी, अगर कब सचेत होंगे, क्योंकि गटना से समय मागने का प्रियास कर रहे हैं, ब्यस्ता उनकी है, लेकिन इसी बीच में हम लोग कई विधान पार्सदों के साथ हम लोग एक्सिस्ट बंडल मिलेंगे, और इन बातों को भी हम कहेंगे, यानि तो बिलकुल गलत हुआ है, बिलकुल करेंगे, मुखमंत्री जिस से समय कर दिए और लिखा जाता है, रिजल्ट के समय कुछ और हो जाता है, वहасा के अनिवाज़ता विध्यापन के समय में थी, ये किन रिजल्ट आने से पहले, वहासा के अनिवाज़ता समाप्त कर दी गई, अब इसके बाद कट एक्सवा कर दिया जाता है इस पर बात का निकले हमार साथ CPI के MLC है संजय कुमर सी कैसे देख रहे हैं जिस तरह से भासा के अनिवार्जा को समाप्त कर दिया गया कट अब बिल्कुल बिग्यापन के समय में जब भासा विश्ए को अनिवार्ज रखा गया और करीप-करी हम समझते हैं बिहार में सभी तरह की जो परिच्छाएं होती हैं BPSC के द्वारा अनक के द्वारा तो वहासा तो विशाए ऐसा चीज है कि उसकी तो अनिवार्जता तो रहनी ही चाहिए जो पहले से थी भी और इसलिए BPSC के विग्यापण में भी इसको अनिवार्जित लूप में रखा ग हैं उनकी संख्या उत्रिंता में ज्यादा बढ़ गई और हमारे राजे के बच्चों की उत्रिंता की संख्या घट गई जो बिल्कुल सही नहीं है और हम समझते हैं कि विग्यापण में जब अनिवार्ज भासा विशाए के रूप में रखा गया था तो इसको हटाना नहीं चाहिए था और अगर हटाएं हैं तो इस पर लीगल फ्लू भी है कल को कोई बैक्ती अगर कोई अभियर्ती अगर नियाले की सरन में जाता है तो बिग्यापण में जब अनिवार्ज रखे हुए थे तो आप जिजल तू में उसको खतम कैसे कर दें या बिल्कुल गलत हुआ अच्छाय विभाघ तो चाहिए तो नियाम परनियाम अधनियाम गयर समयधानिक निर्देश ही जारी कर रहे हैं नो से पाथ इसकोल के समय सार effectively यह हैर विभाण में चल रहा है ऐसे हिसे निर्देश निकलते जा रहे हैं सिच्छा विवाद से आज जो नए अव्यारती सिच्छक हो महिला हो खास कर महिला हैं कितनी पड़ेशान है कितनी पड़ेशान है लगातार हम लोग को वीडियो आ रहा है और अपना दुखरा रो रही है गारी सवारी नहीं मिल पात तक पैदल आकर सबारी पकरना पड़ता है, अब समझ सकते हैं कि इस चारे के समय में पांच बजे बिल्कुल अन्हेरात हो जाता है, अब नई बच्चियां जो उस इलाके से विग भी नहीं है, नहीं नहीं भी पेसी से बहालो कर गई हैं, बिल्कुल ससंकित है, आतंकित है, भ तक सिक्षक संतुष्ट होकर सिक्षन कार्ज नहीं करेगा, तो भै पैदा करके क्या उससे सिक्षन कार्ज ले सकते हैं, कता ही नहीं, आपने भैवित की बात की ही है, लेकिन कुछ वीडियो हमारे पास भी कुछ ऐसे वीडियो आये थे, और हमने देखा भी सोसल मेडिया पदाधिकार की होगी, विभाग की होगी, ऐसे जो पदाधिकारी इस धंके निर्देश जारी कर रहे हैं, पुर्य देश में कहीं नो से पांच तक समय सारनी नहीं है, लेकिन यहां के पदाधिकारी निकाल रहे हैं, तो जवाब देही तो नहीं क्यों को लेनी होगी, अगर से समय मागने का प्रियास कर रहे हैं व्यस्ता उनकी है लेकिंदी बीच में हम लोग कई विधान पार्षदों के साथ हम लोग एक्सिस्ट वंडल मिलेंगे और इन बातों को भी हम कहें तमाम सिकायच के के बाठक को ले करेंगे बिलकुल करेंगे मुखवंत्री जिस से समय इस इसे तरह तनी तो सही बात है कि विहार कर रहा है सरकार का बिरोध नहीं कर रहा है यह तो सरकार का एक बड़ा achievement है कि पूरे देश के अस्तर पर विहार ही एक ऐसा राज है जिसने इतनी बड़ी संख्या में एक साथ एक लाग बीश जार सम्थिंग सिख्छकों के लिए लेकिन सिर्फ विहार के लिए क्यों नहीं पूरे देश के लिए यह होना चाहिए यह होना चाहिए और सदन में भी हम इसकी मांग करते रहे हैं अब बीजेपी वालित कहे रहे है कि निदीश कुमार प्यम बनने के चकर्म पूरे देश के लिए खूल दिए जब के अइसा किसी राज में नहीं है यह तो राजनिटिक सवाल BJP क्या कहता है और नहीं कहते हैं BJP के नेता उस पर तो मेरा कोई वक्तब नहीं होगा कॉमेंट नहीं होगा लेकिन होना चाहिए अपने राजी के बच्चों को प्रात्मिक्ता मिलनी चाहिए。 लोकि हमारे राजी के बच्चे बहुत बड़ी शंक्या में बेरोजगार हैं और जो महागरबंदन की सरकार है, उसका कमीट्मेंट भी है कि हम बिहार के बच्चे बेरोजगार बच्चों को नौकली देंगे और दे भी रही है सरकार दे भी रही है लेकिन उसी में इन चीजों को देखने की आवसकता है इन चीजों को देखने की आवसकता है क्योंकि जिस तरह से बहाली निकल नहीं है और बाहरी छात्रों का हो रहा है उसको लेकर के भी कहा है कि देखिए सबसे पहले परात्मिकता बि जरूर करें